नमस्ते, मैं मिनती रानी नायक। मैं अभी आठवीं कक्षा के एक बूंद कविता पढ़ाने जा रही हूँ। एक बूंद कविता के कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय के जन्म 15 अप्रैल अठारह में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ के निजामाबाद में हुआ था। उनके पिताजी के नाम पंडित भोलानाथ उपाध्याय और माता का नाम रुक्मणी देवी था। बचपन से वो मेधावी थे। प्रबंध रचना करना और कविता लिखना उन्होंने पेशा मानते थे। कृष्ण राधा, राम सीता के विषय के साथ साथ आधुनिक समस्याओं को भी निजी रचना में स्थानित किए हैं। उनके मृत्यु 16 मार्च उन्नीस को हुआ था। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी के द्वारा लिखा गया यह कविता से शिक्षा मिलता है कि मनुष्य जीवन में अनेक कुछ सोच समझ कर करता है, परंतु जिस समय अपने मन ही मन सकारात्मक ढंग से कार्य कर लेता है और मन आशंका होते हुए भी निर्भय होकर आगे बढ़ता है तो उसे ज़रूर सफलता मिलती है। यहाँ हरिऔध जी बारिश के बूंद के बारे में कहे हैं, जो बादल से निकलकर आगे चलता है और मन में अनेक आशंका करता और सोचता है कि मैं क्यों घर छोड़कर निकल आई। वास्तव में जीवन पथ में आगे बढ़ना ज़रूरी है। भविष्य में क्या होगा कहा नहीं जा सकता, फिर भी अच्छा होगा ऐसा सोचना चाहिए। मैं अभी कविता पाठ कर रही हूँ। एक बूंद। जो निकलकर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी, सोचने फिर फिर यही जी में लगी, आह क्यों घर छोड़कर मैं यूँ कढ़ी। यहाँ एक बादल के बूंद सोचता है कि मैं अपनी माता के गोद से क्यों निकल कर आई और क्यों निकल कर आगे बढ़ी। मैं बार बार सोचती हूँ कि घर छोड़कर क्यों निकल आई। इसमें कष्ट शब्द है। कष्ट शब्द का अर्थ लिखना। निकलना, निकलना का मतलब है बाहर होना। गोद, गोद का मतलब क्रोड़, क्रोड़ यानी माँ का गोद। अभी, अभी का मतलब वर्तमान। फिर फिर, फिर फिर का मतलब बारंबार। कढ़ी, कढ़ी का मतलब निकली।
और एक पैराग्राफ हम पढ़ेंगे। फिर बाद में कैसे बूंद भगवान को बुलाती है। देव, मेरे भाग्य में है क्या बदा, मैं बचूँगी या मिलूँगी धूल में, या जलूँगी गिर अंगारे पर किसी, चू पड़ूँगी या कमल के फूल में। यहाँ भगवान को बुलाकर बूंद कहती है, हे भगवान, मेरा भाग्य में क्या लिखा है? मैं बचूँगी या धूल में मिट जाऊँगी? किसी अंगार अथवा आग में गिरकर जल जाऊँगी या कमल के ऊपर टपक कर रहूँगी? ये बूंद का आशंका है। इसमें कष्ट शब्द है बदा। बदा का मतलब लिखा, चू पड़ना, चू पड़ना का मतलब टपकना। मैं अभी कुछ प्रश्न और उत्तर कहूँगी। प्रश्न है, कहाँ से बूंद निकली है? उत्तर, बादलों के गोद से बूंद निकली है। प्रश्न है, कहाँ से बूंद निकली है? उत्तर, बादलों के गोद से बूंद निकली है। दो नंबर का प्रश्न, बूंद आगे बढ़ते हुए क्या करती है? बूंद आगे बढ़ते हुए सोचने लगती है। बूंद आगे बढ़ते हुए सोचने लगती है। बूंद की सोच क्या था? बूंद की सोच था, घर छोड़कर क्यों निकल आई? बूंद की सोच था, घर छोड़कर क्यों निकल आई? बाद में किसको बुलाती है? बाद में बूंद भगवान को बुलाती है। बाद में बूंद भगवान को बुलाती है। बूंद का आशंका क्या है? बूंद बचेगी या धूल में मिलेगी, ये बूंद का आशंका है। बूंद बचेगी या धूल में मिलेगी, ये बूंद का आशंका है। फिर बूंद क्या सोचती है? अंगार में पड़कर जल जाएगी अथवा कमल के ऊपर टपकेगी, ये बूंद का सोच है। अंगार में पड़कर जल जाएगी अथवा कमल के ऊपर टपकेगी। बच्चों, ये दोनों पैराग्राफ अपने आप याद रखना और बाद में परवर्ती कालांश को हम दूसरी पैराग्राफ को पढ़ाएँगे। नमस्ते।